So hello everyone, very very good afternoon to all of you. So guys, यहाँ पे neet एस्पिरेंट्स के लिए दो बिग ऑफिशियल अपडेट्स आई है। ये जो न्यूज़ है वो हमारी हिंदुस्तान टाइम्स की ऑफिशियल रिपोर्ट्स है, जो कि हमारे एजुकेशन मिनिस्टर ने रिपोर्ट यानी कि अपना वहाँ पे इंटरव्यू दिया था। तो वो क्या पूरा न्यूज़ है इस वीडियो में हम कवर कर रहे होंगे। और इस वीडियो को जो बनाने का मेरा मेन पर्पस है कि जो भी हमारे neet के एस्पिरेंट हैं उनको सही इन्फॉर्मेशन मिल सके, जो ऑफिशियल अनाउंसमेंट है तो उसका हम यार यहाँ पे ज़्यादा लंबा इस वीडियो को नहीं कर रहे होंगे। इस वीडियो को सिंपल सी भाषा में हम आपको एक चीज़ क्लियर कर दें कि इसका जो कंक्लूजन है वो इस वीडियो में हम कवर कर रहे होंगे। तो वीडियो में हम आगे बढ़ें उससे पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि हमारे यार चैनल पर बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जो वीडियो को देख के यार निकल जाते हैं, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि हम यहाँ पे आपको जो भी यार न्यूज़ प्रोवाइड करते हैं पूरी ऑथेंटिसिटी के साथ प्रोवाइड करते हैं। तो मेक श्योर कि यार प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर कर लें, जिससे हम आगे भी आपको यही जो आपका ऑफिशियल अनाउंसमेंट है वो आपको अच्छे तरीके से सबसे पहले देते रहें। तो यहाँ पे गाइज आप लोग देख सकते हैं कि neet एग्जाम जो आपकी है तो इसके रिगार्डिंग जैसा कि आप सभी को पता था कि ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी को एक ऑफिशियल मीटिंग हुआ था हमारे हेल्थ मिनिस्ट्री, एजुकेशन मिनिस्ट्री और एनटीए के जितने भी ऑफिसर हैं, सीनियर ऑफिसर, तो उनके बीच जो मीटिंग हुआ था तो उसमें से आज ये क्लियर हो चुका है। आप लोग देख सकते हैं कि जो ministry of health affair health and family welfare है, इन्होंने neet एग्ज़ाम को दो बार कंडक्ट कराने के पक्ष में ये नहीं है। ये साफ साफ वहाँ पे क्लियर कर दिए हैं कि जो एग्ज़ाम है वो एक ही बार हो। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। बट वन मोर थिंग कि यहाँ पे एक बार फिर से आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आप लोग ध्यान से देखें, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि हिंदुस्तान टाइम्स के रिपोर्ट के अनुसार ऑफिशियल ने पुष्टि की है कि डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक जो कि हमारे एजुकेशन मिनिस्टर हैं, उन्होंने एक बार फिर से रिक्वेस्ट किया है कि हमारे नेशनल मेडिकल काउंसिल के परामर्श, यानी कि जो हमारे मिनिस्टर हैं हेल्थ मिनिस्ट्री के डॉक्टर हर्षवर्धन जी, उनसे एक बार फिर से इन्होंने रिक्वेस्ट किया है, अपने पर्सनली रिक्वेस्ट किया है कि जो हमारी neet एग्ज़ाम है वो दो बार कंडक्ट कराए जाने पर वो अपनी यानी कि जो ऑफिशियल अनाउंसमेंट है अपनी तरफ से सहमति दें। बट अभी तक इसके रिगार्डिंग उन्होंने कोई अपना जो अपील जो किया है उसके रिगार्डिंग उन्होंने कोई अपना फीडबैक नहीं दिया है। तो आगे आप देख सकते हैं कि जो हिंदुस्तान टाइम्स की ऑफिशियल रिपोर्ट है उसमें ये बताया गया है कि एक अधिकारी ने अपना नाम को गुप्त रखने के शर्त पर यह बताया है कि स्वास्थ्य मंत्री ने अब उनके समकक्ष आश्वासन दिया है कि वह इस निर्णय पर पुनः विचार करेंगे। यानी कि इस जो रिक्वेस्ट की है हमारे एजुकेशन मिनिस्टर जी डॉक्टर हर्षवर्धन जी से, जो कि हमारे ministry of health and family welfare के यूनियन मिनिस्टर हैं, तो उन्होंने ये चीज़ें क्लियर कर रखा है कि वो एक बार फिर से इस पर विचार करेंगे, यानी कि एक बार फिर से इस पर सोचेंगे, फिर फर्दर ये जो आपका अनाउंसमेंट होगा वो जल्द ही हो जाएगा। आगे हम बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आगे आप लोग देख सकते हैं कि बहुत से स्टूडेंट सोचते हैं कि जो आपकी सिलेबस होती है neet की वो एनटीए डिसाइड करता है, तो ये पूरी तरीके से गलत बात है। जो neet की सिलेबस होती है वो पूरा जो आपका सिलेबस है वो डिसाइड करता है एनएमसी, यानी कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं क्लियर क्लियर बताया गया है। बहुत से स्टूडेंट्स को इसके रिगार्डिंग कन्फ्यूजन होता है, तो ये भी आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। वन मोर थिंग कि आपकी जो एग्ज़ाम है वो कब होगा कब नहीं होगा, तो यार इस पे तो अभी तक कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हुआ है कि आपकी जो डेट है वो कब होगी। बट यहाँ से एक चीज़ें क्लियर दिख रही हैं यार कि हमारे education minister doctor Ramesh Pokhriyal Nishank ji ने एक बार फिर से यार बहुत ही अच्छा काम किया है। उन्होंने स्टूडेंट्स और हमारे जितने भी यार सपोर्ट मतलब neet के एस्पिरेंट हैं उनके रिक्वेस्ट पे एक बार उन्होंने फिर से रिक्वेस्ट किया है हमारे हेल्थ मिनिस्ट्री से। बट अभी तक इसके रिगार्डिंग कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हुआ है, न ही उनके तरफ से अभी तक कोई भी फीडबैक आया है। तो जैसे ही यार ऑफिशियल फीडबैक आएगा मैं आप लोगों को इन्फॉर्म कर दूंगा। तो मेक श्योर कि इस वीडियो को अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और वीडियो को लाइक करें या फिर ना करें, बट यार चैनल को सब्सक्राइब जरूर से जरूर कर देना। और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और सभी जो इंपॉर्टेंट बुक्स है Oswaal की उसका भी लिंक यार वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप लोग चाहें तो वहाँ से परचेज कर सकते हैं। So thanks for watching this video and all the best. और स्टडी करते रहें, ऑफिशियल जो भी अपडेट्स आएगा सबसे पहले आपको Students Buzz पे मिलता रहेगा। All the best, thanks for watching this video.